ओनले दंगे वैसे कि अद्स अदशके हो you ऑलगातार प्लावरिंग कैसे हो इसके अप़राजम चर्चा करें दोस्तों सबसे important tip है regular pruning आप अपने plant की regular pruning करें और जो पूराने flowers हैं उन्हें प्लक करके हटाते रहें साथ ही साथ जो tip है आगे के जो leading branch का tip है उसे आप pruning कर दें इस तरीके से आप प्रून करके हटा दें इससे जो लेटरल बर्ड्स होते हैं वे एक्टिवेट हो जाते हैं यहां से यहां से यहां से और यहां से बर्ड्स एक्टिवेट होंगे और आपके प्लांट के उपर मल्टिपल फ्लावरिंग होगी तो ये एक सिंपल से ट्रिक है जिसे हमें बार-बार रेगुलर्ली करना चाहिए हमारे इस हिबिसकस के उपर काफी संख्या में फ्लावरिंग हो रही है और बड़ी ही खुबसूरत फ्लावरिंग हो रही है इसे मिल्ची हिबिसकस भी कहते हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं पूरे प्लांट के उपर बंचेज में फ्लावर्स आ रहे हैं जहां भी हमारी नजर जाती है हमें फ्लावर्स ही फ्लावर्स नजर आ रहे हैं दोस्तों आज हम हमारे हिबिसकस को देने वाले हैं पावर पैक्ड औरगेनिक पैलेट्स यह जो pellets है यह organic pellets है इनके अंदर बिल्कुल भी chemical नहीं है और यह easy to use है और बहुत तेजी से काम करती है within 10 to 15 days you can see results beautiful results यह जो pellets है यह soil को revitalize करती है और साथ ही साथ जो soil की performance है बहुत ही improve हो जाती है उसे organic minerals मिलते हैं तो उसे flowering, fruiting और साथ ही साथ जो जड़े हैं उनका विकास बहुत जल्दी होता है और बहुत तेजी से होता है तो आज हम यूज करने वाले हैं इन pellets का स्वाइल के surface के उपर आपको tablet को रखना है और push करना है यह अंदर चली जाएगी और धीरे धीरे यह अपना जो fertilizer है nutrient है उसे जड़ों के अंदर देगी लेकिन यह असर बहुत जल्दी करता है आईए इसे water कर देते हैं आईए लाँ कर राज कर बाज कर दो आजए लुक बाज दो आजवाँ